दोस्तों, आज हम लोग Romanian French playwright Eugene Ionesco की एक बेहद ही फेमस प्ले Rhinoceros को पढ़ेंगे। दोस्तों, Rhinoceros इस प्ले को थिएटर ऑफ अब्सर्ड की कैटेगरी में रखा जाएगा। अब्सर्ड का मतलब होता है बेतुकापन। इस प्ले को पढ़ने के बाद आपको पता भी नहीं चलेगा कि राइटर का क्या मोटिव था। कहानी बिल्कुल ही सिंपल होता है, पर यह प्ले काफ़ी इंटरेस्टिंग है जिसे आपको भी पढ़ना चाहिए। इस प्ले को पहली बार पेरिस में जीन लुइस के द्वारा ऑर्डन में प्रोड्यूस किया गया था 25 जनवरी 1960 में, और लंदन में पहली बार इसे ऑरेंस वेल्स के द्वारा रॉयल कोर्ट ऑफ थिएटर में 28 अप्रैल 1960 में प्रोड्यूस किया गया था। दोस्तों, प्ले काफ़ी छोटा है तो मैं डायरेक्ट कहानी बताना शुरू करता हूं। दोस्तों, कहानी की शुरुआत होती है दो दोस्त से, जीन और Bérenger. जीन तो एक वेल मैनर्ड पर्सन है, पर वहीं उसका दोस्त Bérenger एक शराबी है जो कि अपने आठ घंटे की नौकरी से काफ़ी ज़्यादा परेशान है। उसे पर डे आठ घंटा काम करना मंजूर नहीं है और वो अपनी जॉब से ऊब चुका है। Bérenger काफ़ी ज़्यादा शराब पीने लगा है और अपनी सेहत पे भी बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहा है। एक नंबर का ये निकम्मा इंसान बन चुका है। जीन Bérenger को समझाता है कि तुम अब शराब पीना बंद कर दो और अपनी सेहत के ऊपर भी ध्यान दो। तभी डेसी नाम की एक लड़की वहाँ से गुजरती है। जैसे ही Bérenger डेसी को देखता है वो टेबल के नीचे छिप जाता है। Bérenger और डेसी एक ही ऑफिस में काम किया करते थे। Bérenger नहीं चाहता था कि डेसी उसे देख ले, क्योंकि Bérenger डेसी को प्यार करता था और डेसी यदि उसे इस हालत में देख लेती है तो उसका जो इम्प्रेशन है वो डाउन हो जाएगा। डेसी वहाँ से चली जाती है। जीन Bérenger बातचीत कर रहे होते हैं। Bérenger जीन से प्रॉमिस करता है कि वो अब कभी भी शराब नहीं पिएगा। जीन और Bérenger की बातचीत चल रही होती है, तभी टाउन में एक Rhinoceros घुस आता है। Rhinoceros को आते ही टाउन में काफ़ी कोलाहल मच जाती है। कुछ देर के बाद वो Rhinoceros वहां से चला जाता है। अब जीन उस Rhinoceros को लेके काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है। जीन सोच रहा होता है कि टाउन में Rhinoceros कैसे आ चुका है। जीन काफ़ी ज़्यादा परेशान था और Bérenger से बातचीत कर रहा होता है। Bérenger कहता है कि मैंने Rhinoceros को तो नहीं देखा, पर मैंने उड़ती हुई धूलों को ज़रूर देखा। कुछ देर के बाद एक बार फिर से Rhinoceros उस टाउन में आता है और एक बिल्ली को मार देता है। बिल्ली की जो मालकिन थी, हाउसवाइफ, अपनी बिल्ली को मरा देख काफ़ी ज़्यादा रोने लगती है। जीन Bérenger से कहता है कि जो पहले Rhinoceros आया था वो एक अलग Rhinoceros था और जो अभी आया है वो एक अलग Rhinoceros था। वो बताता है कि पहले वाले के दो सींग थे और अभी वाले के एक सींग थे। तो इस पे एक बहस छिड़ जाती है एशियन और अफ्रीकन Rhinoceros पे, और जीन और Bérenger में काफ़ी ज़्यादा ये बहस चल रही होती है। वहाँ पे मौजूद सारे लोग भी एशियन और अफ्रीकन Rhinoceros के बारे में बातचीत कर रहे होते हैं। इसी बात को लेकर Bérenger का झगड़ा हो जाता है जीन से। अब अगले दिन जब Bérenger अपना ऑफिस पहुंचता है तो देखता है कि ऑफिस में भी सभी लोग उस Rhinoceros की बातचीत कर रहे होते हैं। डेसी सबको समझा रही होती है कि उसने Rhinoceros को टाउन में देखा था।
ऑफिस का जो डिप्टी हेड है ड्यूडार्ड और ऑफिस का जो चीफ है मिस्टर पेपलिन, डेसी की बात से सहमत होते हैं और ये मान लेते हैं कि Rhinoceros टाउन में आया था। पर एक और ऑफिस में एम्प्लॉय होता है बोटार्ड नाम का, वो डेसी की बात से बिल्कुल भी सहमत नहीं होता है। बोटार्ड को लगता है कि ये डेसी की ये मनगढ़ंत कहानी है। Bérenger भी बोटार्ड को समझाने की कोशिश करता है कि मैंने भी Rhinoceros को देखा था, पर बोटार्ड नहीं मानता है। कुछ देर तक इन लोगों की बातचीत चल रही होती है। तभी मिस्टर पेपलिन को याद आता है उनका ऑफिस का एक एम्प्लॉय मिस्टर बॉफ अभी तक ऑफिस नहीं आया है। वो डेसी से पूछता है कि वो अभी तक क्यों नहीं आया है, मैंने उसे ज़रूरी काम दिया था, उसका कोई लेटर आया है क्या? डेसी बताती है कि उसका कोई भी लेटर नहीं आया है। कुछ देर के बाद मिसेस बॉफ ऑफिस आती है और बताती है कि मिस्टर बॉफ की तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है और बताती है कि जब मैं अपने घर से निकल रही थी तब से एक Rhinoceros मेरा पीछा कर रहा है। तभी अचानक वहाँ पर एक Rhinoceros की आवाज़ सुनाई देती है। सभी लोग खिड़की से उस Rhinoceros को देखते हैं। बोटार्ड भी उस Rhinoceros को देख के काफ़ी ज़्यादा दंग हो जाता है। जैसे ही मिसेस बॉफ उस Rhinoceros को देखती है, उसे अपनी आंखों पे विश्वास नहीं होता है, क्योंकि वो Rhinoceros कोई और नहीं, उसका हस्बैंड मिस्टर बॉफ था। तभी वहाँ पर कुछ और भी Rhinoceros दिखाई देते हैं जो कि पहले इंसान थे। इसको देखकर ऑफिस बंद कर दिया जाता है और Bérenger और डेसी की बातचीत होती है। उस बातचीत में Bérenger को रियलाइज होता है कि उसे अपने फ्रेंड जीन के साथ झगड़ा नहीं करना चाहिए था। Bérenger डिसाइड करता है कि वो अपने फ्रेंड जीन के घर जाएगा और उसे माफ़ी मांगेगा। Bérenger जीन के घर जाता है, देखता है जीन की तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब होती है। Bérenger डॉक्टर को कॉल करना चाहता है, पर Bérenger को जीन मना कर देता है। Bérenger काफ़ी कोशिश करता है डॉक्टर को बुलाने की, पर जीन बिल्कुल भी उसे मना कर देता है, उसे फ़ोन करने नहीं देता है। कुछ समय के बाद जीन की तबीयत और भी ज़्यादा ख़राब हो जाती है। उसके माथे से एक सींग निकला आ रहा था और उसका पूरा चेहरा हरा हो जा रहा था। कुछ देर के बाद जीन भी एक Rhinoceros में बदल जाता है। Bérenger बचते बचाते वहाँ से अपना घर आता है। Bérenger काफ़ी ज़्यादा डरा हुआ होता है। अगले दिन डूडाड Bérenger के घर आता है उसका हालचाल पता करने के लिए। Bérenger डूडाड को जीन के बारे में सब चीज़ बताता है। Bérenger की बातें सुनकर डूडाड कहता है कि ऑफिस का जो चीफ है वो भी Rhinoceros के साथ जाके मिल चुका है और वो भी एक Rhinoceros बन गया है। Bérenger काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है। वे दोनों बातचीत कर रहे होते हैं। तभी कुछ देर के बाद वहाँ पर डेसी आती है। डेसी बताती है कि बोटार्ड भी Rhinoceros के साथ जाके मिल चुका है। तो Bérenger पूछता है, बोटार्ड तो Rhinoceros के खिलाफ था, तो वो Rhinoceros क्यों बन गया? तो डेसी बोलती है कि बोटार्ड चीफ को देखकर Rhinoceros बना है और उसने कहा था कि हमें बदलते वक्त के साथ बदल जाना चाहिए। तो डोडार्ड कहता है कि मैं भी अब जाके बदलूंगा और Rhinoceros बनूंगा। और डोडार्ड वहां से चला जाता है और Rhinoceros के साथ जाके मिल जाता है और वो भी एक Rhinoceros बन जाता है। अब पूरे धरती पे डेसी और Bérenger ही लास्ट इंसान बचे हुए थे। Bérenger डेसी को अपने प्यार के बारे में बताता है। डेसी Bérenger के प्यार को स्वीकार कर लेती है।
Bérenger डेसी को कहता है कि हम लोग अब बच्चे पैदा करके इस धरती को इंसान से भर देंगे। डेसी कहती है कि मुझे बच्चे पैदा नहीं करना है। तो इस पर Bérenger और डेसी का एक झगड़ा हो जाता है और डेसी गुस्से से जाकर Rhinoceros से मिल जाती है और वो भी एक Rhinoceros बन जाती है। Bérenger अब अकेला इस धरती पे एक इंसान बचा हुआ था। Bérenger कहता है कि कुछ भी हो जाए मैं Rhinoceros के साथ जाके नहीं मिलूंगा, मैं Rhinoceros नहीं बनूंगा, मैं इंसान हूँ और इंसान ही रहूँगा। और दोस्तों यहीं पर ये प्ले ख़त्म हो जाता है। हम लोग फिर मिलेंगे एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।